मेरी ये मलयालम की थर्ड मूवी है जिसका मैं रिव्यू कर रहा हूँ। पहली जो मूवी मैंने रिव्यू की थी वो थी प्रेमल्लू। काफी बढ़िया मूवी थी, Comedy प्लस रोमांस की एक कॉम्बिनेशन काफी अच्छा बनाया था। फिर इसके बाद एक रियल स्टोरी, एक रियल स्टोरी के ऊपर आधारित द मंजुमल बॉयज करके एक मूवी मैंने देखी थी, वो भी बहुत बढ़िया मूवी थी। अब थर्ड मूवी जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं Aavesham Movie करके, जिसकी लेंथ तकरीबन ढाई घंटे के आसपास है। देखो ये मूवी भी मुझे वो बहुत ज्यादा पसंद आई है, यानी इन तीनों को मैं कह सकता हूँ एक तरीके से हैट्रिक रही है मलयालम मूवी की जो मैंने देखी है। खैर बात करेंगे कि क्या अच्छा है क्या बुरा है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो इस मूवी की कहानी की हम चर्चा कर लेते हैं। देखो एक तीन, तीन टीनेजर्स हैं, एक का नाम अजू है, दूसरा बीबिन है, तीसरा शांतनन, शायद मैंने नाम सही से लिया हो। ये तीनों जो है बेंगलुरु के अंदर एक इंजीनियरिंग कॉलेज के अंदर एडमिशन लेते हैं। अब ऑब्वियसली कॉलेज के अंदर सीनियर्स होते हैं, उनका काम क्या होता है, रैगिंग करना, अपना एक दबदबा बनाए रखना। अब इन तीनों का पाला एक दिन अपने सीनियर से पड़ा। अब इन तीनों सीनियर मतलब इन तीनों की अच्छी खासी पिलाई कर देते हैं इसके सीनियर्स। अब जवान खून है भाई साहब, उबाल तो मारे गए, अब इनको बदला लेना है अपने सीनियर से। तो ये एक ऐसे लोकल बंदे को ढूंढते हैं जिसकी कोई गैंग हो, ताकि ये उनके बिहाफ पे, यानी इन तीनों लड़के के बिहाफ पे जाके भाई साहब इन सीनियर से जाके भिड़ जाए। मतलब काफी बढ़िया दिमाग चलाया इन लोगों ने। अब इनको मिलता है रंगा भाई। तो अब इनकी जर्नी कैसी रहती है, क्या ये बदला ले पाते हैं, नहीं ले पाते हैं, क्या क्या प्रॉब्लम इनके सामने आती है, तो इसके लिए तो देखो आप लोगों को ये मूवी देखनी पड़ेगी। अब बात करते हैं इस मूवी में अच्छा क्या है और बुरा क्या है। अब अच्छे के बारे में बात करूं तो देखो यार इस मूवी के ना जोनर एक्शन प्लस Comedy रखे गए। तो Comedy में बात करूं तो काफी बढ़िया Comedy है इस मूवी में। मतलब वो टीनेजर्स जैसे आपके सामने आएंगे, जो उनकी हरकतें होंगी वो डेफिनेटली आप लोगों को काफी ज्यादा हंसाएंगी। मतलब मैं जब इस मूवी को देख रहा था तो अचानक मतलब ऐसे ऐसे सीन थे जो हंसी एकदम से आ जाती। मतलब होता है ना कि यार आपने एक्सेप्ट नहीं किया था, इतना बढ़िया सीन आ गया, वो वाली फीलिंग थी इसके अंदर। अब इस मूवी में मेन एक तरीके से समझो जान तब आ जाती है जब इसमें रंगा भाई की एंट्री होती है, जिसको प्ले किया है फहद Fahadh Faasil जी ने। मैंने I hope so उनका नाम भी सही से लिया, एक तो नाम याद करने में बड़ी प्रॉब्लम होती है। तो इनकी जो परफॉर्मेंस है वो बहुत कमाल की है। और जब रंगा भाई की एंट्री होती है ना मूवी के अंदर, समझो ये मूवी नेक्स्ट लेवल पे चली जाती है, बहुत मजा आना स्टार्ट हो जाता है रंगा भाई की एंट्री के बाद। जैसे उनकी कहानी जो है, उनके जो चमचे या फिर उनके दोस्त या फिर उनके शागिर्द जो उनको बताते हैं, मतलब इन तीनों को बताते हैं कि रंगा भाई क्या क्या हैं, इन्होंने कैसे कैसे काम किए हैं। तो अब टीने मतलब वो वाला सीन मेरे को बहुत पसंद आया। टीनेजर्स जो ये तीनों जो होते हैं दोस्त, अब जिस तरीके से वो कहानी सुनते हैं और जैसे उनका रिएक्शन होता है यार वो कमाल का होता है। और लास्ट में जब उनको पता चलता है कि यार हाँ यार ये सब चीजें वाकई में वो रिलेट करते हैं। देखो मैं बताना नहीं चाह रहा क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप ये मूवी जाके खुद देखेंगे तो आपको वो फील होगा कि यार कैसी वो चीजें थी, वो बता रहे थे वो कहानी, अब उन्होंने क्या रिएक्शन दिए वो आप खुद फील करिए यार। वो बताने में मैं आप लोगों का मजा किरकिरा नहीं करना चाहता। अब इसके अलावा जो इस मूवी में जोनर सेकंड जो है वो एक्शन है। अब एक्शन के मामले में देखो यार मूवी ठीक है, मैं ये नहीं कहूंगा कि आप इससे बहुत ज्यादा उम्मीद कर लीजिए कि एक्शन बहुत बढ़िया देखने को मिलेंगे, नहीं, लेकिन हाँ डिसेंट एक्शन रखे गए। और जो Fahadh Faasil जी की जो परफॉर्मेंस है, मैं ये कह सकता हूँ कि यार वाकई में उन्होंने बहुत जबरदस्त काम किया। आप देखेंगे ना कि यार हाँ यार कोई सिक्स एप्स एट एप्स बहुत बड़ी मतलब इतना ज्यादा बॉडी शॉडी बनाकर कोई आप बहुत बड़ी एक्टर नहीं बन जाते, लेकिन आपके पास अगर वो कला है परफॉर्मेंस की तो आप डेफिनेटली लोग आपको सराहेंगे। जैसे इन्होंने परफॉर्मेंस दिया है बहुत बड़ी, मतलब बहुत मजा आया। इसके अलावा जितने भी इस मूवी के अंदर कलाकार हैं, मलयालम मूवी में जब भी आप परफॉर्मेंस की बात करें तो मैं ये कह सकता हूँ कि यार जितनी मैंने मूवी देखी है, हाँ मिलाल मैंने तीनों का ही रिव्यू किया, ऐसा नहीं कि मैंने तीन Movies ही देखी है, और भी Movies मैंने देख रखी हैं, लेकिन जितनी भी Movies मैंने देखी हैं तो मैं इस बिहाफ पे कह सकता हूँ कि मलयालम Movies में आप परफॉर्मेंस के मामले में तो बिल्कुल इनके ऊपर बहुत अच्छे से भरोसा कर सकते हैं। डेफिनेटली कहानी भी बहुत अच्छी होती है, लेकिन परफॉर्मेंस उनकी बहुत उम्दा लेवल की होती है, जैसी इस मूवी में थी, जैसे प्रेमल्लू के अंदर थी, जैसे कि द मंजुमल बॉयज के अंदर थी, बहुत बढ़िया मूवी थी। और जो टीनेजर्स की जो लड़ाई हमें देखने को मिलती है, आप कहीं ना कहीं Collage Life में भी उसको रिलेट कर पाएंगे कि यार हाँ यार कॉलेज में भी हमने ऐसा कुछ किया था, ऐसे हमने देखे भी थे। हाँ वो अलग बात है आपने कॉलेज में गुंडे ना बुला लिए हो तो। अब ये हो गई इस मूवी की अच्छी अच्छी बातें। तो कमियां क्या है इस मूवी में? देखो कमी मुझे एक जो चीज लगी कि यार आप कहानी से ज्यादा उम्मीद मत कर लीजिएगा कि आपको कहानी बहुत ज्यादा टर्न एंड ट्विस्ट देखने को मिलेंगे, नहीं, एक Collage Life को दिखाया गया है, उसके अंदर आप ज्यादा एक एक्सपेक्टेशन नहीं रख सकते कि यार हाँ बहुत अच्छी कहानी मिलेगी, लेकिन हाँ एक इंटरेस्टिंग एंटरटेनिंग के तौर पे तो मैं कह सकता हूँ कि हाँ बहुत अच्छी मूवी है। आप एक तरीके से आप अपने दोस्तों के साथ अगर इस मूवी को देखेंगे ना तो आपको बहुत ज्यादा मजा आने वाला है। मेरी तरफ से देखो इस मूवी को मैं देना चाहूंगा एट आउट ऑफ टेन। अगर आप लोगों ने मूवी देखी तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी, अगर नहीं देखी तो डेफिनेटली मैं आप लोगों को रिकमेंडेड जरूर करूंगा। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।